हेलो, इस वीडियो में आप google sheet के बारे में डिटेल में जानेंगे कि google sheet को कैसे बनाया जाता है और इसमें काम कैसे किया जाता है के बारे में इस वीडियो में सीखेंगे। तो सबसे पहले हम ये सीखेंगे कि google sheet है क्या। google sheet वेब आधारित स्प्रेडशीट प्रोग्राम है। एम एस एक्सेल की तरह शीट बनाई जाती है। google sheet को हम एडिट, अपडेट और शेयर कर सकते हैं। google sheet में हम फ्री में काम कर सकते हैं। ये क्लाउड पर आधारित है, इसलिए हमारे पास इंटरनेट होना चाहिए, तभी हम इसमें काम कर सकते हैं। google sheet में बहुत से लोग मिलकर एक साथ काम कर सकते हैं और google sheet को बहुत से लोगों के साथ शेयर किया जा सकता है। google sheet को बनाने के लिए हम सबसे पहले कोई भी यहाँ पे ब्राउज़र ओपन करेंगे। जैसे यहाँ पे गूगल क्रोम हमने ब्राउज़र ओपन किया। ओपन करने के बाद यहाँ पे हम गूगल ड्राइव को ओपन करेंगे। तो यहाँ पे जाएंगे। यहाँ पे जाने के बाद ये गूगल ड्राइव है, यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद इस गूगल ड्राइव में लॉगिन करेंगे। गूगल ड्राइव में लॉगिन होने के लिए हमारे पास जीमेल अकाउंट होना चाहिए, तभी हम इसमें लॉगिन हो सकते हैं। तो नहीं है तो हम इसको Create कर सकते हैं। अगर है तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, यूज़ अनदर अकाउंट, यहाँ पे क्लिक किया। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ईमेल आईडी भरेंगे। ये ईमेल आईडी हमने यहाँ पे भर दी। इसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे पासवर्ड भरेंगे। ये हमने यहाँ पे पासवर्ड भरा। इसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद ये जो है गूगल ड्राइव यहाँ पे ओपन हो जाएगा। google sheet यहाँ से Create करेंगे। तो google sheet को बहुत तरह से Create किया जाता है। जैसे कि एक तो हम यहाँ से नया टैब ओपन करके यहाँ पे सर्च करेंगे हम google sheet. ये google sheet यहाँ पे सर्च होके आ जाएगी। यहाँ पे सबसे पहले ये लिखा हुआ है Google Sheets free online spreadsheet for personal use. यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ से ये इंटरफेस ओपन हो जाएगा, जिसमें कि हम यहाँ पे जाएंगे गो टू google sheet, यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ऐसा इंटरफेस हमारे पास आ जाएगा।
जिसमें कि बहुत से यहाँ पे टेम्पलेट दिए गए हैं। ये सभी यहाँ पे टेम्पलेट है, ये ब्लैंक टेम्पलेट यहाँ पे दिए गए हैं। और चाहिए तो यहाँ से बहुत से टेम्पलेट है। ये देखो, जो भी हम यहाँ से यूज़ करना चाहते हैं उसके ऊपर हम क्लिक करेंगे, वही टेम्पलेट यहाँ पे आ जाएगा। लेकिन हम यहाँ पे ब्लैंक टेम्पलेट पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये google sheet Create होके आ जाएगी। अब हम यहाँ पे कोई भी काम यहाँ पे कर सकते हैं। एक तो ये मेथड है google sheet को Create करने का, तो इस मेथड से भी हम google sheet को Create कर सकते हैं। अगर इस मेथड से हमने इसको नहीं Create करना है तो हम इसको बंद करेंगे, टैब को बंद करेंगे। इसके बाद google sheet को Create करने का दूसरा मेथड है, यहाँ पे न्यू पे जाएंगे। न्यू पे जाने के बाद हम यहाँ पे google sheet यहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे दो ऑप्शन आ जाएंगे। एक में दिया हुआ है ब्लैंक स्प्रेडशीट, अगर हमें ब्लैंक स्प्रेडशीट बनानी है तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, या from a template, template choose करके हमने बनानी है तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। हम यहाँ पे ब्लैंक स्प्रेडशीट यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे google sheet ये बन के आ जाएगी। ये देखो, ये google sheet यहाँ पे बन के आ गई है। तो ये दूसरा मेथड है जिसके ज़रिए हम google sheet को Create कर सकते हैं। इस तरह से भी हम google sheet को Create कर सकते हैं। अगर इस मेथड से हमने google sheet को Create नहीं करना है तो हम क्या करेंगे, इसको यहाँ से बंद करेंगे। टैब को बंद किया। बंद करने के बाद यहाँ पे तीसरा मेथड google sheet को Create करने का है। अगर हमने एक्सेल शीट पहले से बना के रखी हुई है तो उसको हम google sheet बना सकते हैं। इसके लिए क्या करेंगे, हम यहाँ पे एक्सेल शीट को यहाँ पे अपलोड करेंगे। तो अपलोड करने के लिए हम यहाँ पे माई ड्राइव पे जाएंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद अपलोड फाइल यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद अब किस एक्सेल शीट को हम google sheet बनाना चाहते हैं उस पर क्लिक करेंगे। जैसे सपोज़ करो हम ये जीएस इसको google sheet बनाना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे ओपन पे क्लिक करेंगे। ओपन पे क्लिक करने के बाद ये शीट जो है अपलोड होके यहाँ पे आ जाएगी। गूगल ड्राइव में आने के बाद हम इसको ओपन करेंगे। तो ओपन करने के लिए हम इसके ऊपर डबल क्लिक करेंगे। डबल क्लिक करने के बाद ये शीट यहाँ पे ओपन हो जाएगी। लेकिन हम इसको google sheet बनाना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे ओपन विद google sheet यहाँ पे मोर बटन पे क्लिक करेंगे और इसके बाद यहाँ पे गूगल शीट्स यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये गूगल शीट्स में यहाँ पे बन के आ जाएगी। ये देखो, ये प्रोसेसिंग यहाँ पे हो रही है और ये होने के बाद ये google sheet का इंटरफेस यहाँ पे बन के आ जाएगा। ये देखो, जितना भी है ये google sheet का इंटरफेस बन के यहाँ पे आ गया। आने के बाद अगर हम इसको नेम देना चाहते हैं, किसी और नेम से इसको सेव करना है, यहाँ पे इसको कोई और नेम दे देंगे। जैसे यहाँ पे हम लिखेंगे रोहित नाम, हमने यहाँ पे लिखा। लिखने के बाद ये रोहित नाम से सेव हो जाएगी। तो पहले से बनी एक्सेल शीट को भी हम google sheet बना सकते हैं। इसके बाद google sheet में क्या होता है, अगर हम कुछ भी यहाँ पे लिखेंगे तो वो ऑटोमेटिक सेव हो जाएगा। अब ये जो डेटा यहाँ पे दिया गया है इसको अगर हम जूम करना चाहते हैं यहाँ पे, जैसे हमने यहाँ पे 200 जूम यहाँ पे रखा, रखने के बाद अगर हम ये चाहते हैं कि ये जो डेटा है बहुत से लोगों के साथ शेयर किया जाए तो हम इस डेटा को बहुत से लोगों के साथ शेयर कर सकते हैं और बहुत से लोग इसमें काम कर सकते हैं। फिर तो इसको करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे शेयर बटन पे क्लिक करेंगे। शेयर पे क्लिक करने के बाद ये शेयर डायलॉग बॉक्स यहाँ पे आ जाएगा जिसमें लिखा हुआ है share with people and groups. तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे डी आर सिंह यहाँ पे लिखा हुआ है। तो ये क्या है, ये ओनर है जो कि google sheet को बना रहा है। अब हम यहाँ पे कितने लोगों को ये google sheet ये भेजना चाहते हैं उनकी मेल आईडी यहाँ पे भरेंगे और जितने लोगों की मेल आईडी यहाँ पे भरेंगे उतने लोगों को ये google sheet चली जाएगी। तो हम यहाँ पे मेल आईडी भरेंगे। यहाँ पे जैसे ये मेल आईडी हमने यहाँ पे भरी टी वाई के, एक तो ये मेल आईडी भरी। अगर और मेल आईडी यहाँ पे हम भरना चाहते हैं तो हम यहाँ पे भर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे दिया गया है एडिटर, यहाँ पे मोर बटन पे क्लिक करेंगे। मोर बटन पे क्लिक करने के बाद हमारे पास तीन ऑप्शन यहाँ पे आ जाएंगे, व्यूअर, कमेंटर और एडिटर। तो इसका व्यूअर, इसका क्या मतलब होता है, इसका मतलब ये होता है कि जिसको हमने ये google sheet भेजी हुई है वो इसको केवल देख ही सकता है, इसमें कोई भी चेंजिंग नहीं कर सकता है। इसके बाद सेकंड जो है कमेंटर, इसका मतलब ये होता है कि जिसको हमने ये google sheet भेजी हुई है वो यहाँ पे कमेंट कर सकता है, बाकी इसमें चेंजिंग नहीं कर सकता है। इसके बाद थर्ड है एडिटर। एडिटर का मतलब ये होता है कि जिन जिन लोगों को हमने ये google sheet भेजी हुई है वो सभी लोग इस google sheet में काम कर सकते हैं। चेक किया एडिटर, यहाँ पे क्लिक करने के बाद अगर हम यहाँ पे कोई मैसेज लिखना चाहते हैं तो हम यहाँ पे मैसेज लिख सकते हैं। जैसे यहाँ पे हेलो, ये मैसेज हमने यहाँ पे लिखा और लिखने के बाद ये जो हमने मेल आईडी यहाँ पे एंटर की हुई है इस मेल आईडी को ये रोहित नाम की google sheet ये चली जाएगी और ये मैसेज साथ में जाएगा। यहाँ पे हम क्या करेंगे, फिर यहाँ पे सेंड पे क्लिक करेंगे।
सेंड पे क्लिक करने के बाद अब हम ये देखना चाहते हैं कि इस मेल आईडी में ये google sheet गई है कि नहीं गई है। तो हम क्या करेंगे, इस ब्राउज़र को मिनिमाइज़ करेंगे, क्योंकि एक ब्राउज़र में एक मेल आईडी ओपन होती है। यहाँ पे ब्राउज़र को मिनिमाइज़ किया और इसके बाद यहाँ पे फायरफॉक्स ब्राउज़र को ओपन करेंगे, लिखेंगे जीमेल। जीमेल लिखने के बाद यहाँ पे हम गूगल्स जीमेल यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद अब हम यहाँ पे उस मेल आईडी को ओपन करेंगे जिसको हमने ये google sheet भेजी हुई है। तो हमने टी वाई के इसको ये google sheet भेजी थी, तो इस पे हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे इसका यहाँ पे पासवर्ड भरेंगे। पासवर्ड भरने के बाद यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। ये देखो यहाँ पे मेल आईडी आ गई है। डी आर सिंह इसने google sheet को भेजा था और ये google sheet, ये रोहित नाम की google sheet यहाँ पे आ गई है। आने के बाद हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। ये देखो यहाँ पे क्लिक किया। यहाँ पे क्लिक करने के बाद जो मैसेज हमने भरा था हेलो, वो यहाँ पे लिखा हुआ आ गया। आने के बाद अब क्या करेंगे हम, रोहित ये google sheet जो है इसको ओपन करेंगे। तो ओपन करने के लिए यहाँ पे ओपन पे क्लिक करेंगे। ओपन पे क्लिक करने के बाद ये google sheet यहाँ पे ओपन हो जाएगी। ये google sheet यहाँ पे ओपन हो गई है। ओपन होने के बाद हम क्या करना चाहते हैं, इसको google sheet में ओपन करना चाहते हैं। तो यहाँ पे ओपन विद google sheet यहाँ पे मोर बटन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे google sheet पे क्लिक करेंगे तो ये google sheet में ओपन होकर आ जाएगी। ये देखो google sheet पे क्लिक किया, ये google sheet यहाँ पे ओपन होके आ गई। अब हम इसको भी यहाँ पे जूम करेंगे, यहाँ से हंड्रेड है इसको टू हंड्रेड करेंगे। ये टू हंड्रेड किया। करने के बाद ये google sheet किसने भेजी हुई है इसको चेक करना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक करेंगे। ये देखो डी आर सिंह ने ये google sheet भेजी हुई है, यहाँ पे क्लिक करके हम इसको चेक कर सकते हैं। इसके बाद शेयर करती बार एडिटर की परमिशन यहाँ पे दी गई थी, तो जो भी यहाँ पे कुछ भी लिखेगा वो चेंजिंग जो है दूसरी शीट में भी हो जाएगी। तो इसको चेक करने के लिए हम दोनों ब्राउज़र को ओपन करेंगे। तो इसको करने के लिए हम यहाँ पे इसको यहाँ पे रखेंगे और इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेंगे। ये बड़ा कर लिया। इसके बाद गूगल क्रोम इसको भी ओपन करेंगे। ये ओपन किया और इसको भी यहाँ पे हाफ इसको कर लेंगे। तो ये देखो यहाँ पे दोनों मेल आईडी हमने ओपन कर ली। एक टी वाई इस मेल आईडी को यहाँ पे ओपन कर रखा है, एक डी आर इस मेल आईडी को यहाँ पे ओपन कर रखा है। तो ये डी आर ऑनर है जिसने google sheet को शेयर किया हुआ है।
इस मेल आईडी के साथ। तो ये मेल आईडी है और यहाँ पे इसको परमिशन दी गई है कि ये एडिट कर सकता है यहाँ पे कुछ भी। तो यहाँ पे हम चेक करेंगे कि जो एडिट यहाँ पे हो रहा है वो एडिट यहाँ पे हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो इसको चेक करने के लिए हम क्या करेंगे, जैसे सपोज करो 88 यहाँ पे हमने क्लिक किया, ये देखो यहाँ पे क्लिक किया और यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे रेड में आ गया और ये जो नेम है ये साथ में बता रहा है कि ये जो एडिट कौन कर रहा है, टी वाई कुमार, ये टी वाई साथ में आ रहा है। तो टी वाई कुमार इसमें एडिट कर रहा है। अगर इसमें सपोज करो हमने यहाँ पे 88 लिखा हुआ है तो यहाँ पे करेंगे जैसे 95, ये 95 लिखा तो यहाँ पर भी 95 आ जाएगा। ये देखो बाहर हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे 95 आ जाएगा। ये देखो 95 हो गया। तो जो चेंजिंग हमने यहाँ पे की वही चेंजिंग यहाँ पे आ गई। इसके बाद और यहाँ पे चेंजिंग करेंगे, जैसे ये 98 लिखा हुआ है ये नीचे, तो ये देखो 98 इस सेल पे मैंने क्लिक किया हुआ है, तो ये देखो यहाँ पे शो हो रहा है कि टी वाई कुमार नाम की मेल आईडी यहाँ पे काम कर रही है। तो यहाँ पे सपोज करो कुछ चेंज होता है तो यहाँ पे ऑटोमेटिक चेंज हो जाएगा। यहाँ पे जैसे मैंने लिखा 75, 75 लिखा, 75 लिखने के बाद जब यहाँ पे बाहर यहाँ पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पर भी 75 लिखा हुआ आ जाएगा। ये देखो यहाँ पे मैंने क्लिक किया, क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे क्या है, ये 75 लिखा हुआ आ गया। अगर इस google sheet में कोई चेंजिंग होती है तो इस google sheet में भी चेंजिंग हो जाएगी। जैसे यहाँ पे ये देखो 45 यहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ पे मैंने क्लिक किया और यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे बता रहा है कि 45 पे यहाँ पे मैंने क्लिक किया हुआ है और यहाँ पे बता रहा है कि कौन इसमें काम कर रहा है, डी आर सिंह। यहाँ पे ये देखो नेम आ गया डी आर सिंह, ये डी आर सिंह, तो ये यहाँ पे काम कर रहा है इस सेल में। तो यहाँ पे सपोज करो यहाँ पे लिखा 90, 90 लिखा, 90 लिखने के बाद जब मैं यहाँ पे बार क्लिक करूँगा तो यहाँ पे 90 लिखा हुआ आ जाएगा। ये देखो बार मैंने यहाँ पे क्लिक किया तो यहाँ पे 90, ये देखो 90 बन गया। ये यहाँ पे परमिशन दी गई थी जिनको भी ये google sheet भेजी हुई है वो यहाँ पे एडिट कर सकता है। अब इसके बाद अगर हम ये चाहते हैं कि जिनको भी हमने ये google sheet भेजी हुई है उसमें कोई भी चेंजिंग ना कर सके, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे Share बटन पे क्लिक करेंगे। Share बटन पे क्लिक करने के बाद अब क्या करेंगे, ये एडिटर यहाँ पे लिखा हुआ है, एडिटर के यहाँ पे मोर बटन पे क्लिक करेंगे। मोर बटन पे क्लिक करने के बाद व्यूअर यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन है, अगर हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो इससे क्या होगा, जिसको भी यहाँ पे ये google sheet भेजी हुई है वो इस शीट को केवल देख ही सकता है, उसमें कोई भी चेंजिंग नहीं कर सकता है। तो इसको यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद यहाँ पे सेव पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे सेव पे क्लिक किया, सेव पे क्लिक करने के बाद क्या होगा, ये देखो यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा व्यू ओनली का मतलब यह है कि केवल इसको यहाँ पे पढ़ ही सकता है, इसमें कोई भी चेंजिंग नहीं कर सकता। तो इसको चेक करने के लिए हम क्या करेंगे, हमने यहाँ पे लिखा हुआ है 85, 85 की जगह यहाँ पे हम 92 करना चाहते हैं, तो हम यहाँ पे लिखेंगे 92। ये देखो 92, तो ये 92 यहाँ पे लिखा नहीं जा रहा है क्योंकि हमने यहाँ पे परमिशन बंद की हुई है कि कोई भी इसमें एडिट ना करे, केवल इसको पढ़े। तो यहाँ पे लिखा हुआ जाएगा सबसे ऊपर व्यू ओनली। तो जब ये लिखा हुआ जाए तो यहाँ पे हम केवल इसको पढ़ ही सकते हैं, इसमें कोई भी चेंजिंग नहीं कर सकते हैं। इसके बाद जितने भी यूज़र हैं उनको हम फिर एडिट करने की परमिशन देना चाहते हैं, तो हम क्या करेंगे, फिर यहाँ पे जाएंगे Share बटन पे। Share बटन पे जाने के बाद यहाँ पे व्यूअर, यहाँ पे मोर बटन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे फिर जाएंगे एडिटर, यहाँ पे इसको चेक करेंगे। चेक करने के बाद एडिटर यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद सेव पे क्लिक करेंगे। सेव पे क्लिक करने के बाद अब एडिट की परमिशन यहाँ पे दे दी है। अब जितने भी यहाँ पे जिसको हमने ये google sheet भेजी है वो सभी इसमें एडिट कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखो इसको रिफ़्रेश करेंगे, ये रिफ़्रेश किए तो ये देखो रिफ़्रेश करने के बाद यहाँ से फिर इसका जूम बढ़ा देते हैं, 200 ये रखा। रखने के बाद ये देखो यहाँ पे लिखा था व्यू ओनली, यहाँ से ये हट गया है। अब हम यहाँ पे इस google sheet में कोई भी चेंजिंग करेंगे तो वो चेंजिंग सभी शीट में हो जाएगी। तो google sheet के ज़रिए हम ये परमिशन दे सकते हैं कि कोई इसमें एडिट कर सके, और ये भी परमिशन दे सकते हैं कि कोई भी इसमें एडिट ना कर सके, केवल इसको देख ही सके। तो इस तरह हम ये काम इसमें कर सकते हैं। इसके बाद इस अकाउंट को हम यहाँ से साइन आउट कर देंगे। यहाँ पे साइन आउट पे जाएंगे और इसको साइन आउट कर देंगे। साइन आउट करने के बाद यहाँ पे इसको बंद कर देंगे। यहाँ पे इसको मैक्सिमाइज़ करेंगे। मैक्सिमाइज़ करने के बाद अगर हम इस google sheet को अपने पीसी में डाउनलोड करना चाहते हैं तो हम इसके लिए फाइल टैब पे जाएंगे। फाइल टैब पे जाने के बाद डाउनलोड पे जाएंगे। डाउनलोड पे जाने के बाद ये ऑप्शन आगे आ जाएंगे कि किस में इसको डाउनलोड करना है, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में इसको डाउनलोड करना है या ओपन डॉक्यूमेंट फॉर्मेट में इसको डाउनलोड करना है या पीडीएफ डॉक्यूमेंट में इसको डाउनलोड करना है या वेब पेज में करना है। तो जिस भी फॉर्मेट में इसको डाउनलोड करना चाहते हैं वहाँ पे हम क्लिक करेंगे। सपोज करो हम यहाँ पे इस google sheet को यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल फॉर्मेट में डाउनलोड करना चाहते हैं तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देखो, ये जो google sheet है यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगी, ये हमारे पीसी में आ जाएगी। यहाँ पे इसको देखने के लिए हम क्या करेंगे, इसको मिनिमाइज़ करेंगे। मिनिमाइज़ करने के बाद यहाँ पे डाउनलोड पे जाएंगे। ये डाउनलोड पे गए तो ये रोहित नाम की फ़ाइल यहाँ पे डाउनलोड होके आ जाएगी। इसके बाद यहाँ पे हम इसको बंद करेंगे। बंद करने के बाद इसको ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद इसके बाद यहाँ पे जितने भी ये नेम लिखे हुए हैं, अगर हम इन नेम्स को हिंदी में लिखना चाहते हैं, यहाँ पे एक कॉलम इंसर्ट करेंगे तो यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद इंसर्ट लेफ्ट यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये कॉलम यहाँ पे आ जाएगा। आने के बाद हम क्या करेंगे, ये सुरेश इसको हम हिंदी में लिखेंगे। तो हिंदी में लिखने के लिए हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद हम यहाँ पे इक्वल टू साइन ये लगाएंगे। इसके बाद गूगल के बाद गूगल ट्रांसलेट यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद अब किसको हमने हिंदी में चेंज करना है यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद हम क्या करेंगे, कोमा लगाएंगे। कोमा लगाने के बाद डबल कोट लिखेंगे। डबल कोट लिखने के बाद इंग्लिश लिखेंगे ई एन, ये लिखा। लिखने के बाद डबल कोट यहाँ पे बंद करेंगे। डबल कोट यहाँ पे बंद कर दिया। बंद करने के बाद फिर कोमा लगाएंगे। फिर यहाँ पे डबल कोट लिखेंगे। डबल कोट लिखने के बाद हिंदी लिखेंगे, एच आई ये लिखा। इसके बाद फिर डबल कोट यहाँ पे लिखा। लिखने के बाद हम यहाँ पे इसको ब्रैकेट को बंद करेंगे। बंद करने के बाद एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो, ये जो नेम है सुरेश यहाँ पे इंग्लिश में लिखा था, ये जो इंग्लिश का नेम है ये हिंदी में यहाँ पे चेंज हो गया। अगर हम ये चाहते हैं कि ये सारे नेम जितने भी नेम यहाँ पे लिखे हुए हैं इंग्लिश में, ये सभी हिंदी में आ जाएं, तो हम यहाँ पे सुरेश पे यहाँ पे क्लिक करेंगे और इसके बाद इसको ड्रैग करेंगे नीचे। ये देखो ड्रैग किया, कहाँ तक चाहिए वहाँ पर हम इसको छोड़ देंगे। ये देखो छोड़ने के बाद यहाँ पे ये जितने भी नेम थे ये हिंदी में यहाँ पे चेंज होके आ गए। तो google sheet में ये सुविधा है कि जितने भी नेम हमने इंग्लिश में लिखे हुए हैं उन सभी नेम्स को हम हिंदी में चेंज कर सकते हैं। इसके बाद इस कॉलम को हम डिलीट करेंगे तो यहाँ पे राइट क्लिक किया इस कॉलम के ऊपर और इसके बाद यहाँ पे डिलीट कॉलम यहाँ पे क्लिक किया तो ये कॉलम यहाँ से डिलीट हो जाएगा। google sheet में अगर कोई हम यहाँ पे एक्स्ट्रा शीट ऐड करना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे ऐड शीट पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे जाएंगे, ऐड शीट पे क्लिक करेंगे। ऐड शीट पे क्लिक करने के बाद ये देखो ये दूसरी शीट यहाँ पे बन के आ जाएगी। ये एक सेल है। google sheet में जो कॉलम होते हैं वो ए से लेके जेड तक होते हैं, लेकिन हम इन कॉलम्स को बढ़ा भी सकते हैं। जैसे google sheet में कितने कॉलम है इसको चेक करने के लिए हम कीबोर्ड से control plus right arrow key press करेंगे। ये देखो राइट एरो की प्रेस करने पे ये जो कॉलम है लास्ट कॉलम यहाँ पे google sheet का वो जेड है। तो अगर हम यहाँ पे कॉलम ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ पे कॉलम ऐड करने के लिए हम यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे इंसर्ट राइट यहाँ पे क्लिक करेंगे। ये देखो जेड के बाद यहाँ पे ए ए आ गया। इसके बाद और कॉलम यहाँ पे इंसर्ट करना है तो यहाँ पे फिर हम जाएंगे, राइट क्लिक करेंगे और इसके बाद इंसर्ट राइट, ये देखो ए भी आ गया। इस तरह अगर हम बहुत से कॉलम को इंसर्ट करना चाहते हैं तो ये कॉलम हम इंसर्ट भी कर सकते हैं। इसके बाद अगर हमें ए कॉलम में जाना है तो हम कीबोर्ड से control plus left arrow key press करेंगे। ये देखो ए कॉलम में आ गए यहाँ पे। इसके बाद google sheet में जो रोज़ होती हैं वो वन से लेके वन थाउजेंड तक होती है, लेकिन इनको भी हम बढ़ा सकते हैं। ये इसको चेक करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे। ये देखो यहाँ पे क्लिक किया। इसके बाद टोटल रोज़ कितनी है इसको चेक करने के लिए हम कंट्रोल की प्रेस करेंगे। इसके बाद डाउन एरो की प्रेस करेंगे। ये देखो यहाँ पे वन थाउजेंड जो लास्ट वाले यहाँ पे रो है वहाँ तक ये आ जाएगा, वन थाउजेंड है यहाँ पे टोटल रोज़। अगर हम यहाँ पे रोज़ को बढ़ाना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे ऐड यहाँ पे लिखा हुआ है वन थाउजेंड, तो यहाँ पे सपोज करो हमने यहाँ पे फाइव हंड्रेड रोज़ और बढ़ानी है तो हम यहाँ पे लिखेंगे फाइव हंड्रेड। ये फाइव हंड्रेड लिखा, लिखने के बाद यहाँ पे ऐड पे क्लिक करेंगे। ये देखो ऐड लिखा हुआ है, यहाँ पे ऐड पे क्लिक किया तो ऐड पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे फिफ्टीन हंड्रेड यहाँ पे रोज़ बन गई। अगर फाइव हंड्रेड और ऐड करनी है तो फिर हम यहाँ पे फाइव हंड्रेड ये लिखेंगे, फाइव हंड्रेड लिखा और फिर हमने यहाँ पे ऐड पे क्लिक किया। ये देखो यहाँ पे रोज़ कितनी बन गई, टू थाउजेंड। तो यहाँ से जितनी भी हम रोज़ को बढ़ाना चाहते हैं यहाँ से रोज़ को बढ़ा भी सकते हैं। इसके बाद अगर स्टार्टिंग वाली फर्स्ट रो में जाना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे, कीबोर्ड से control plus up arrow key press करेंगे। ये देखो फर्स्ट रो में यहाँ पे आ जाएंगे। तो जो एक्सेल में रोज़ और कॉलम होती है, एक्सेल में रोज़ जो होती है वो ten lakh forty eight thousand five hundred seventy six होती है और जो कॉलम होती है एक्सेल में वो होती हैं sixteen thousand three hundred eighty four होती है और जो लास्ट जो कॉलम होता है एक्सेल में वो एक्स एफ डी होता है। इसके बाद यहाँ पे फर्स्ट शीट को ओपन करेंगे।
फर्स्ट शीट को ओपन करने के बाद अगर हम इस सारे डेटा को सिलेक्ट करना चाहते हैं google sheet के, तो हम कंट्रोल प्लस ए प्रेस करेंगे तो ये सारा सिलेक्ट हो जाएगा। सिलेक्ट होने के बाद अगर हम ये डेटा, जैसे हम चाहते हैं कि ये नेम और इंग्लिश, यहाँ पे केमिस्ट्री, फिजिक्स, मैथ, टोटल, ये जो है यहाँ पे फ्रीज हो जाए, तो हम क्या करेंगे, फ्रीज करने के लिए हम यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे क्लिक करने के बाद इसको नीचे ले आएंगे। ये देखो नीचे ले आए। नीचे ले आने के बाद अब हम यहाँ पे जो भी ये देखो ये जो फर्स्ट पूरी रो है ये फ्रीज हो गई है। फ्रीज होने के बाद अगर हम इसको रोल करेंगे, ये देखो नंबर ऊपर जा रहे हैं, ये ये ट्वेल्व, सिक्सटीन, सेवनटीन ये, और ये फर्स्ट रो जो है यहाँ पे फ्रीज हो गई है। ये देखो यहाँ पे ये फर्स्ट रो यहाँ पे फ्रीज हो गई है। तो इस प्रकार हम इसको फ्रीज कर सकते हैं। अगर हम इसको हटाना चाहते हैं, व्यू पे जाके फ्रीज पे जाके नो रोज यहाँ पे क्लिक करके ये देखो यहाँ से फ्रीज यहाँ से हट गया। इस तरह हम यहाँ से फ्रीज को हटा भी सकते हैं। अगर हम यहाँ पे कॉलम को फ्रीज करना चाहते हैं तो कॉलम को भी फ्रीज कर सकते हैं। यहाँ पे इसको लेंगे यहाँ पे और इसको यहाँ पे इसके ऊपर रखेंगे। यहाँ पे इसके ऊपर रखने के बाद ये देखो ये कॉलम ए कॉलम जो है ये फ्रीज हो गया है। अब यहाँ पे हम क्लिक करेंगे और इसके बाद ये देखो आगे जाएंगे तो ये फर्स्ट कॉलम फ्रीज हो गया है। ये देखो फ्रीज हो गया है। तो इस तरह हम कॉलम को भी फ्रीज कर सकते हैं। अगर एक फ्रीज करना है तो एक कर सकते हैं। अगर हमें ये ए बी सी तीन फ्रीज करने हैं तो हम इसको आगे ले आएंगे। ये देखो यहाँ पे छोड़ेंगे सी पे, तो सी पे छोड़ने के बाद ये तीन कॉलम यहाँ पे फ्रीज हो गया है। अब क्या करेंगे, जैसे हम यहाँ पे आगे जाएंगे तो ये तीन कॉलम यहाँ पे फ्रीज हो गए हैं। ये देखो तीन कॉलम यहाँ पे फ्रीज हो गए हैं। तो अगर हम इन तीनों कॉलमों में से फ्रिज को हटाना चाहते हैं तो इसको यहाँ से ड्रैग करके यहाँ पे छोड़ेंगे, या यहाँ से नहीं जाना है तो हम क्या करेंगे, व्यू पे जाएंगे और यहाँ पे फ्रिज पे जाएंगे और यहाँ पे नौ कॉलम यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ से फ्रिज हट जाएगा। इसके बाद अगर हम ये सेकंड शीट है इसको हाइड करना चाहते हैं तो इसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे हाइड शीट यहाँ पे दिया गया है, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये शीट यहाँ से हाइड हो जाएगी। लेकिन अगर ये शीट अनहाइड करनी है तो हम यहाँ पे जाएंगे, यहाँ पे शीट नंबर सेकंड ये चाहिए, यहाँ पे इसको चेक करेंगे, ये देखो सेकंड शीट यहाँ पे आ जाएगी। तो इस तरह शीट को हम हाइड या इसको रीनेम करना है तो इसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे, हम यहाँ पे रीनेम पे क्लिक करेंगे और इसको नेम देंगे, जैसे आर टी नेम दिया तो आर टी नेम यहाँ पे आ जाएगा।
तो ये शीट का नेम आ गया। अगर कलर देना चाहते हैं तो फिर इसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे, चेंज कलर, कौन सा कलर देना है, जैसे यहाँ पे ब्लू कलर ये चाहिए तो ये देखो शीट का कलर यहाँ पे ब्लू कलर ये आ गया। इसके बाद फिर हम यहाँ पे शीट नंबर वन पे क्लिक करेंगे। तो इस तरह से google sheet भी एम एस एक्सेल की तरह ही होती है, इसमें भी हम एम एस एक्सेल की तरह काम कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने google sheet के बारे में डिटेल में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. धन्यवाद।